Hello बहनों एवं भाइयों, आप कैसे हैं? आशा करते हैं आप अच्छे एवं स्वस्थ होंगे। आज हम आप लोगों के लिए एक नई रेसिपी लेकर आए हैं, बीन और आलू की सब्ज़ी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। बीन आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए साथियों, हमने ढाई सौ ग्राम बीन ली है और ढाई सौ ग्राम आलू लिए हैं, जिसमें पाँच आलू ये मीडियम साइज़ के चढ़े एक प्याज लिया है, लहसुन लिया है, अदरक का एक टुकड़ा लिया है और पाँच हरी मिर्च ली। इनको हमने साफ़ अच्छे पानी से धुल लिया है। ये देखिए, अब इनको जो है हम काट लेंगे। बीन को पतला पतला काट लेंगे और आलू को भी काट लेंगे पतला पतला। ये देखिए, इस तरीके से बीन को पतला पतला ये काट लेंगे आप। आजकल बीन दोस्तों बढ़िया फ्रेश मार्केट में आ रही है नवंबर में, आलू भी नया आ गया है, तो इसकी सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है, बहुत बढ़िया सब्ज़ी लगती है बीन की, बहुत ही पौष्टिक होती है। ये देखिए बीन हमने काट लिया है और आलू भी इसी तरीके से काट लेंगे। ये दोनों चीज़ें मैंने काट करके रख ली हैं, दोनों ढाई ढाई सौ ग्राम हैं। आलू दोस्तों लंबी नहीं, इस तरीके से काटेंगे बीन के लिए। सोया मेथी हो, बीन हो, सेम हो, उनमें सब में इस तरीके से आलू काटते हैं। दोस्तों गैस पे कढ़ाई रख देंगे, कढ़ाई गर्म होने देंगे और दोस्तों इसको हम मस्टर्ड ऑयल में बनाएंगे, सरसों के तेल में। कढ़ाई गर्म हो गई है, इसमें मस्टर्ड ऑयल डालेंगे, तेल को गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो गया है, अब इसमें लहसुन, प्याज, अदरक जो हमने काट के रखी थी उसको हल्का सा पीस लिया है सिल पे और इसको इसमें डालेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक इसको पकाएंगे। हरी मिर्च जो दोस्तों काटी थी वो भी इसमें डाल देंगे, इसको भी पकाएंगे।
चलाते रहेंगे इसको इस तरीके से। अब इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, टर्मरिक पाउडर छोटा चम्मच डालेंगे एक। इसको चलाएंगे, थोड़ा सा पकने देंगे दस सेकंड के लिए। अब इसमें कटे हुए आलू पहले डालेंगे, उसके बाद फिर बीन इसमें डालेंगे। बीन भी डाल देंगे इसमें और इसको चलाएंगे, मिक्स करेंगे इसमें। अच्छे से जब ये मसाले में मिक्स हो जाएंगे तब इसमें हम स्वादानुसार नमक डालेंगे। नमक आप कम या ज़्यादा रख सकते हैं। थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे, थोड़ा सा धनिया पाउडर डालेंगे, करीब आधा चम्मच, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च दोस्तों डाली थी इसमें, कुटा हुआ मिर्च नहीं डालेंगे क्योंकि फिर बहुत कड़वी हो जाएगी सब्जी। पांच हरी मिर्च मैंने इसमें डाली थी और इनको अच्छे से पकाएंगे, एक दो मिनट तक ऐसे चलाते हुए पकाएंगे मसालों के साथ। प्रॉपर चलाते रहेंगे ताकि नीचे सब्जी लगे ना कढ़ाई में, ये विशेष ध्यान रखें। ये मसाले में मिक्स हो गई। अब इसमें पानी डाल देंगे। हम इसमें लमसम एक गिलास पानी डालेंगे ताकि अच्छे से ये पक जाए और ढक के पाँच मिनट तक इसको पकाएंगे। पाँच मिनट दोस्तों हो गए हैं। ये देखिए पानी भी जल गया, इसको चला कर देख लेंगे। सब्जी बहुत बढ़िया पक गई है, अच्छी खुशबू आ रही है। अब इसको एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। एक बार चेक कर लेंगे आलू पके हैं कि नहीं पके हैं। बहुत अच्छे आलू पक गए हैं। ये नया आलू है दोस्तों, जल्दी पक जाता है, इसमें बहुत टाइम नहीं लगता है। और इसको जो है हम एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, फटाफट बीन और आलू की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। इसको आप चावल के साथ, चपाती के साथ खाएं, बहुत अच्छी लगेगी। बहुत बढ़िया सब्जी बनती है। यदि मेरा बनाने का तरीका आपको अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें और पूरा वीडियो देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.